नमस्ते स्वागत है आप सभी का एसम न्यूज में कहते हैं कि कुली आंकों से देखा गया सपना अवश्य पूरा होता है उसके लिए बस लगन और मेहनत होनी चाहिए कुछ ऐसा ही कर देखाया है जहांजी पुलिस के सिपाही के बेटे कार्तिकिय सिंग ने जिसका इंडियन क्रिकेट टीम में चैन हो गया है इसकी जानकारी होने पर जहां उनकी परिवार में खुशिया मनाई जा रही है तो वहीं जहांसी पुलिस महकामा भी पीछे रही है इतना नहीं जहांसी एसेस्पी शिवरी मीना ने उन्हें बधाई भी दी है बताते चैने कि जहांसी पुलिस महकमे में श्यामनाथ सिंग सिपाही के पत पर तैनाथ है वे मूलता जनपत सुल्तानपुर ग्रामकुार्सी पोस्ट हरियापुर के रहने वाले है वर्तमान में इनका परिवार कानपुर में रहता है इनके दो बेटे हैं जिसमें बड़े बेटे 24 वर्ष ये कुमार कार्तिके सिंग है उन्हें बचपन से ही किरकेट खेलने में रुची थी उनका सपना था कि क्रिकेट जगत में वे एक दिन अपना नाम और अपने परिवार का नाम रोशन करे 9 साल कड़े परिश्रम के बाद आखир उनका सपना पूरा हो गया कुमार कार्तिके का इंडियन क्रिकेट टीम में चैन हो गया मुंबई इंडियन टीम्स में मुहमद अरसत खान के चोटल होने पर घरेलू मैचों में अच्छा प्रदेशन करने पर मौका मिला है कुमार कार्टिके सिंग कई राज्यों से खेलने के बाद वर्तुमान में मद्व प्रदेश का प्रतिनिदू कर रहे थे आगामी 30 अप्रेल को मुंबई इंडियन से वं राजिस्तान रोयल्स के बीच मैच होना है कुमार कार्टिके सिंग बाए हाथ के स्पिनर गेन बाज है आज की नीज़ाब लोग कैसी जगी प्लीज कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताएं